अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel Sadiya easy recipe. आज आप लोगों के लिए सूजी के लिए एक बहुत ही न्यू नाश्ता लेके आई हूँ, बिल्कुल यूट्यूब में पहली बार। इतने ज़्यादा tasty और इतना ज़्यादा क्रंची ये नाश्ता है, आप लोगों को यकीन नहीं होगा। चलिए आप लोगों को इसका आवाज़ सुनाती हूँ। आवाज़ से तो आप लोगों को पता ही चल रहा होगा कितना ज़्यादा क्रंची है। तो मैं एक तोड़ के भी दिखा रही हूँ, ऊपर से बिल्कुल क्रंची, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी, बहुत ही ज़्यादा tasty है। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा फ्रेंड। सबसे पहले इसका स्टफिंग तैयार करूँगी। स्टफिंग के लिए यहाँ पर एक पैन ले लिया हूँ, उस पर भी लेती हूँ मैं दो चम्मच तेल, उसके साथ एक छोटे चम्मच जीरा और एक छोटे चम्मच राई के दाने। दोनों को बहुत ही अच्छी तरह से पहले चटका लेना है। जैसे कि इसमें से फ्लेवर निकलना स्टार्ट हो जाएगा तुरंत इसमें दे देना है प्याज। यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज को मैं बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया हूँ। तो इसको फ्राई करना है करीबन इसका कलर सिर्फ थोड़ा सा लाइट पिंक आने तक आप लोगों को इसको फ्राई करना है प्याज को। आप लोग अगर ज़्यादा क्वांटिटी बनाना चाहते हैं ज़रूर से ज़्यादा क्वांटिटी का बना सकते हैं। तो देख सकते हैं प्याज जो है बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर जो है फ्राई हो चुका है। अभी इसमें कुछ सब्जी ऐड करना है, उसके पहले मैं डाल देती हूँ हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप लोग अपने तीखा के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। उसके साथ मैं थोड़ा सा बीन्स कटा हुआ, उसके साथ मैंने मैं डाल देती हूँ गाजर बारीक कटा हुआ। तो इन दोनों को मैं अच्छी तरह से पहले थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, क्योंकि इन दोनों सब्ज़ी थोड़ा सा पकने में देर होता है। आप लोगों के पास जो जो अवेलेबल है, जो खाना चाहते हैं उससे आप लोग बना सकते हैं। अगर कुछ भी सब्ज़ी आप लोगों के घर में अवेलेबल नहीं है तो आप लोग जो है इसको सिर्फ इससे बना सकते हैं, सिर्फ प्याज से भी बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर जो है शिमला मिर्च में एक डाल देती हूँ, उसके साथ एक बड़ा साइज़ का टोमेटो भी डालती हूँ छोटे छोटे टुकड़े में। इन दोनों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हाई फ्लेम पे जो है फ्राई करते रहना है और भी एक मिनट तक। जैसे ही एक मिनट फ्राई हो जाए तो इसमें डाल देना है नमक। आप लोग अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं इसके अंदर, ताकि जो है टोमेटो शिमला मिर्च बाकी जितनी भी सब्जियां हैं वो बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर जो है तीस से चालीस सेकंड तक और भी इसको जो है फ्राई कर लेना है। उसके बाद कुछ ड्राई मसाला इसके अंदर ऐड करना है। तो फ्रेंड्स आप लोगों के साथ जो भी वेजिटेबल आप लोगों के घर पे है आप लोग उससे इसको बना सकते हैं। तो हल्दी पाउडर अभी डाल देती हूँ आधी चम्मच, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाला आप लोग जो है कोई भी ले सकते हैं। तो चलिए इनको मिक्स कर देते हैं। गैस को लो फ्लेम पे कर देना है बिल्कुल, और इसको जो है और भी एक मिनट तक अच्छी तरह से मसाले को डाल के भून लेना है। इसमें जो है बिल्कुल पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। इस तरीके का ही भून भून के आप लोगों को जो है सब्जी को सॉफ्ट कर लेना है।
अभी इस वक्त मैं डाल दूँगी इसके अंदर सोयाबीन। ये दस रुपये वाला एक पैकेट सोयाबीन को मैंने बॉयल करने के बाद छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। आप लोग इसके जगह पे पनीर भी डाल सकते हैं या फिर छोटे छोटे टुकड़े चिकन भी डाल सकते हैं। सोयाबीन का जो है बहुत ही tasty लगता है। जो लोग खाते नहीं सोयाबीन, वो लोग भी यकीनन इस रेसिपी को ज़रूर खाएँगे। इतना ज़्यादा tasty लगता है। तो चलिए अभी जो है इसको बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं, जैसे इसका कलर थोड़ा इस तरीके का चेंज हो जाए। और भी एक से दो मिनट इसको अच्छी तरह से फ्राई करते हैं। फ्राई करने के बाद जो स्टफिंग हमारा है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। देख सकते हैं स्टफिंग को बिल्कुल इस तरीके का ड्राई ड्राई भूनना है। अभी जो है इसके ऊपर से दे देना है हरा धनिया। इस वक्त फ्रेंड अगर आप लोगों के पास कसूरी मेथी है तो कसूरी मेथी ज़रूर से डाल सकते हैं। तो चलिए इसको जो है अभी अच्छी तरह से मिक्स करते हैं और इसको ठंडा होने के लिए साइड में छोड़ देते हैं। इसका डो तैयार करने के लिए यहाँ पर बड़े साइज़ का कप में मैं डाल देती हूँ दो कप पानी। उसके साथ जैसे ही पानी इस तरीके का बॉयल आना स्टार्ट हो, डाल देना है एक चम्मच नमक। जिस कप से आप लोग सूजी को मेज़रमेंट करके लेंगे, उसी कप से उसका दुगना पानी लेना है। जैसे यहाँ पर मैं डेढ़ कप सूजी ले रही हूँ, उसके लिए मैंने साढ़े तीन कप पानी डाला है। सूजी को जो है इस तरीके का ऊपर से थोड़ा थोड़ा करते डालना है और जो है इस तरीके का चलाते जाना है। अब देख सकते हैं यहाँ पर डेढ़ कप सूजी मैंने पूरा डाल के हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए इसको पकाऊँगी। पकाते पकाते आप लोग देखेंगे तो ये बिल्कुल डो के फॉर्म में आना स्टार्ट हो चुका है। तो इस वक्त इसको ढक के दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे मैं छोड़ दूँगी। तो दो मिनट यहाँ पर हो चुका है, सूजी का डो बिल्कुल रेडी हो चुका है। थोड़ा सॉफ्ट सॉफ्ट जो है सूजी की डो को आप लोगों को बनाना है, इससे जो है बहुत ही नाश्ता क्रंची बनता है। अलग से एक प्लेट में मैंने सूजी को सब निकाल लिया है। थोड़ा थोड़ा जैसे ही गर्म लगे, गर्म रहेगा, हाथों में आप लोगों को पानी नहीं लेना है थोड़ा थोड़ा तेल लेना है और इसको अच्छी तरह से गूंदना है। जैसे इस तरीके का हो जाए तो इसमें डाल देना है हल्दी पाउडर थोड़ा सा। ये फ्लेवर और कलर दोनों का ही काम करता है। तो हल्दी पाउडर को डाल के बहुत ही अच्छी तरह से आप लोगों को गूंदते जाना है। जैसे आप लोग आटे को गूंदते हैं सेम उसी प्रकार का जो है आप लोगों को इसको गूंदना है। तो देख सकते हैं मैं जिस तरीके का बता रही हूँ, आप लोग प्रोसेस को फॉलो करके बनाएँगे तो आप लोगों का भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। बहुत ही अच्छी तरह से आटे जैसा गूंदना है और गूंद गूंद के जो है इसको आप लोगों को सॉफ्ट और चिकना बना लेना है। इसी से जो है आप लोगों का जो नाश्ता, जो कचौरी टाइप रहता है वो बिल्कुल क्रंची बनेगा। इसको जो है आप लोग रमज़ान तो बहुत करीब आ रहा है तो इसमें रमज़ान में भी आप लोग इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा लोई ले लेना है और जैसे कटोरी के शेप दे देते हैं हम लोग, उस तरीके का इसको जो है कटोरी का शेप दे देना है। जैसे ही कटोरी के शेप में आ जाएगा, तुरंत आप लोगों को इसके अंदर भर देना है स्टफिंग।
तो आप लोग अपने मनपसंद के हिसाब से छोटे या फिर बड़े बना सकते हैं। तो कटोरी में चलिए मैं जो है स्टफिंग भर देती हूँ। तो आप लोगों को प्रोसेसिंग बहुत ही अच्छी तरह से देखना है, इससे आप लोगों का भी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। जितना भी स्टफिंग आ जाए उतना ही डालना है, बहुत ज़्यादा आप लोगों को इसके अंदर ठूस ठूस के नहीं भरना है, नहीं तो जब आप लोग इसको फ्राई करने जाएंगे तो फिर ये जो है ना फट जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका मुंह जो है मैं इस तरीके का अच्छी तरह से मैं सील कर दूँगी। सील करने के बाद इसको हल्के हाथों से आप लोगों को सिर्फ ऐसा फैलाना है तो ही ये बिल्कुल चिकना और सॉफ्ट होता है। हाथ से ज़ोर से घुमाना नहीं है, नहीं तो कचौरी जो है वो फट सकता है। फ्रेंड, इस स्टेप को फॉलो करके बनाएंगे तो आप लोगों का भी सभी रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत कचौरी जो नाश्ता हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसको <clears throat> जो है और भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए मैं अभी क्या करती हूँ वो दिखा देती हूँ। इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा जो है ना इसको अभी डिज़ाइन दे दूँगी। डिज़ाइन को बनाने के लिए आप लोग कांटे चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर रोटी वगैरह सेकने का जो चिमटा रहता है आप लोगों के पास, उस चिमटे से नॉर्मली आप लोगों को इस तरीके का दबा देना है तो ये डिज़ाइन बिल्कुल नाश्ते का जो है तैयार हो जाएगा। इसका डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है, कांटे चम्मच से सिंपली इस तरीके का करेंगे तो इसका डिज़ाइन बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए इस सभी नाश्ते को तैयार कर लेते हैं फ्रेंड। और साइड में जो है मैंने तेल पहले ही गर्म चढ़ाने दिया था, बिल्कुल हाई फ्लेम पे तेल हमारा गर्म हो चुका है। एक एक करके सभी नाश्ते को जो है इसके अंदर अभी डाल देना है और डाल के इसको हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है। इसको लो मीडियम कुछ भी नहीं करना है फ्रेंड। हाई फ्लेम पे इसको दो मिनट तक फ्राई करेंगे तो फिर ये बिल्कुल परफेक्ट और क्रंची बन के तैयार हो जाएगा। इसी तरीके का अलटते पलटते हुए आप लोगों को नाश्ते को बिल्कुल फ्राई कर लेना है। तो देख सकते हैं एक तरफ से जैसे ही आप लोग देखेंगे कि कलर चेंजिंग हो रहा है, तुरंत ही जो है आप लोगों को इसको दूसरे तरफ से पलट देना है और पलटते हुए ही इसको फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा इसको डार्क गोल्डन कलर नहीं करना है, येलोइश कलर में ही ये बिल्कुल क्रंची बन जाता है। मैंने आपको पहले ही इसका आवाज़ जो है सुनाई हुई थी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और दिखने में तो बहुत ही लाजवाब, मेहमानों को दे सकते हैं। किटी पार्टी में आप लोग बच्चे लोगों को लंच बॉक्स में, ऑफिस ऑफिस में, सभी जगह पे आप लोग जो है इस नाश्ते को तैयार कर सकते हैं। इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि एक बार खा के दूसरा बार खाना ही चाहेगा, इतना ज़्यादा ये टेस्टी नाश्ता है। तो चलिए सभी नाश्ता हमारा बात करते करते फ्राई हो चुका है। अभी जो है सभी को निकाल लेते हैं। निकाल के गर्मा गर्म सॉस या फिर चटनी के साथ हम लोग सर्व कर लेंगे। वीडियो कैसा लगा फ्रेंड बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कमेंट बॉक्स में। अच्छा लगेगा तो लाइक करके चैनल के पास रहना और चैनल के साथ रहना। तो देख सकते हैं कितने ज़्यादा क्रंची बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए मिलेंगे इसी तरीके का रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।